हम अपने कंप्यूटर या Laptop में बहुत ही कम समय में password लगा सकते हैं। हम अपने कंप्यूटर या Laptop में password इसलिए लगाते हैं कि कोई दूसरा हमारे कंप्यूटर या Laptop को यूज़ ना कर सके। तो अगर हम अपने कंप्यूटर या Laptop में password लगाना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सर्च पे जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे कंट्रोल पैनल। यह हमने कंट्रोल पैनल यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे कंट्रोल पैनल ये आ गया है। यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे पास ये विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पे हम यूज़र अकाउंट यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये विंडो हमारे पास आ जाएगी। यहाँ पे हम यूज़र अकाउंट यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पे ये दिया गया है, जैसे ये अकाउंट है डेल लोकल अकाउंट एडमिनिस्ट्रेटर, तो यहाँ पे password प्रोटेक्टेड नहीं लिखा हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे password नहीं लगा हुआ है। तो अगर हम यहाँ पे password लगाएंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ जाएगा password प्रोटेक्टेड। तो इसको लगाने के लिए हम यहाँ पे मैनेज अनदर अकाउंट यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे हम डेल लोकल अकाउंट एडमिनिस्ट्रेटर यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पे दिया हुआ है change the account name, create password. तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, password को क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे क्रिएट ए password यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो क्रिएट ए password पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम न्यू password, यहाँ पे जो password हम यहाँ पे सेट करना चाहते हैं यहाँ पे लिखेंगे। तो सपोज़ करो हमने यहाँ पे password लगाना है, तो password हम यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे हमने password लिखा one two three four five six seven eight, ये यहाँ पे password लगाया। इसके बाद कंफर्म न्यू password, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो password हमने ऊपर लिखा हुआ है वही password हम यहाँ पे लगाएंगे। तो ये देखो one two three four five six seven eight, ये हमने यहाँ पे भी password लगा दिया। अगर हम ये password को यहाँ पे टाइप ए password हिंट, अगर हम यहाँ पे टाइप करना चाहते हैं कोई भी हिंट, तो हम यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। अगर हमने यहाँ पे नहीं भी टाइप कुछ भी किया हुआ है तब भी हम ये password क्रिएट कर सकते हैं। तो ये password लगाने के बाद हम यहाँ पे create password पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे create password पे क्लिक करने के बाद ये देखो हमारे पास ये अकाउंट आ जाएगा, डेल लोकल अकाउंट एडमिनिस्ट्रेटर। यहाँ पे दिया हुआ है password प्रोटेक्टेड, तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे ये password प्रोटेक्टेड है, यहाँ पे हमारे कंप्यूटर में password लग गया है जो अभी हमने टाइप किया। तो इस तरह से हम अपने कंप्यूटर या Laptop में password लगा सकते हैं।
तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि अपने कंप्यूटर या Laptop में हम password कैसे लगाते हैं। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।